कुरोना वाइरस संक्रमड से बच्चाओं को लेकर 22 मार्च को लॉक्डाउन जारी होने के बाद से ही सागर जिले के बीना में रिफाइनरी में काम करने वाले मजदूरों का रोजगार छिन गया है तो वह अपनी घर जाने के लिए परिशान होने लगे हैं करीब गेड़ महीने तक बीना में रहने के बाद यह लोग लॉक्डाउन में फसकर रह गए लॉक्डाउन में मिली रियायत के बाद यह मजदूर लोग बीना की साइकल दुकानों पर पहुँचे और नई साइकल खरीद कर अपने घर जारखंड के लिए रवाना हुए लॉक्डाउन में बाहरी राजियों में काम करने वाले हजारों मजदूरों को सरकार ट्रेनों और बसों से ले जा रही है तो कहीं कहीं मजदूर पैदल ही कई किलोमीटर की यात्रा करने के बाद घर पहुँच रहे हैं ऐसा ही मामला बीना रिफाइनरी में काम करने वाले ज़ार खंड के मलदूरों के साथ हुआ यह मलदूर अपनी साइकल से 10000 किलोमेटर की यात्रा कर ज़ार खंड के गढ़वा जिले में स्तेथ अपने घर पहुंचेंगे कि अधिए पाइटली प्रिकाम कर रहे हैं बीना केक नंबर गेट से हम लोग कोई स्विद्दा अब्दा नहीं मिल रहा था ठिकदार भी बोल रहा था कि पैसा कवड़ी नहीं है हम लोग दो महिने से बैठे हुए है उसके बाद में आथी हम लोग सोचे कि भाई गाडी सब्सक्राइब नहीं चल रहा है हम लोग यहां बैठे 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 गर से पैसा मगा मगा खा रहे हैं हम लोग घर जा रहे हैं स्टाइकिल से ही जाएंगे बीना से मनोज वादवानी के साथ राम कुमार एहरवार सागर टीवी निउस